इंतजार ती वारिस की कि बहुत देरी से इंति जार थी और यह आसा देखने को मिल्भा लग रहा लगा है कि यह कम से कम एक मेह लगा एक मेहinas चले कि बाड राज जाए खुछ भी आ लेकिन आज बहुत दिन बाद बारिश हो रही है और इधर के लिए पहला मॉंसुन पटना के लिए पहला मॉंसुन है पिछले कई मेहनों से विशन गर्मी चल रहा था लेकिन आज बहुत दिन बाद बारिश हो रही है और इधर लोग हैं हम बात करेंगे कि बारिश से कितनी रहात मुली है क्या नाम हो मैडम मेरा नाम डॉक्टर श्वे पिलकुल खुशन देखने की कारण सरकार कुछ कर काहां रही है इतने लोग कोई भी प्रिकॉसंस नहीं है सरकार के तरफ से कहीं रोड़ पे भी आपको कोई फैसिलीटी नहीं देखने को वारिष खुश्य मिल रही है विलकुल से रहात मिलेगे बहुत दिन बाद कितना खुशन बहुत खुशन आया है और ये बारिश जो है सभी जीव जन्तु के लिए मानव के लिए बहुत ही जो है सुखदाई मौसम लेके आया है और इससे हम लोग बहुत खुशन प्रशन है लेकिन सरकार को जो चाहिए था गर्मी के दिनों में हर जगा पानी की ववस्था करना गर्मी से लोगों को कैसे नि कि बारिश हो रही है जी बहुत गर्मी कम हो गया है बारिश के इंतजार कितने समय से था अब बारिश हो रही अच्छा लग रहा है बहुत खुशनमा माहौल है भीन तो भीन जाहिए उससे कोई दिकत नहीं है बारिश होनी चाहिए बारिश होनी चाहिए बारिश होनी चाहि समय के बाद बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा इंतजार थी बारिस की बहुत देरी से इंतजार थी मतलब बेस अबरी से इंतजार थी और यह आज बैसा देखने को मिल रहा है कि यह कम से कम एक मेना चले एक मेना चले बिल्कुल बिल्कुल ब बारिस से बहते हैं सामने बारिस हो रही है और इस विशन गर्मी के बाद बढ़ना में बारिस हो रहा हुगा और इतना वारिस फिऩाल बहुत अच्छा लग रहा है किसानों के लिए बारिस बहुत ज़्यादा ज़रृत होता है तो पक्की सड़क भी नाला बन जाता है तो अगर इस सीजों को ध्यान देखा जाए तो बिल्कुल बानम उठाया जा सकता है बारिस का चलिए तो बारिस तो हर्च किसी को पसंद आता है सब्सक्राइब कर देखनेौ में लंगे समय बारिस हो रहा है और यह बारिस लोगों का इंतजार था की रहे हो हम नहीं भी खबर आपको दिखार है ấy तो परतिकिलिया क्या है जो क्या है कि अब बिशन गर्मी थी उपकम होने वाली है लोग परिसान तो घर नहीं निकल रहे हैं कि इतनी गर्मी है और सरकार के तरब से चेताबनी भी दिया गया था कि जहां पानी का वेवस्था नहीं हो आप पानी वेवस्था कराए जाए और 24 इंटु 7 आपर लाइन और बिजली दी जाए काटी नहीं जाए तो बारिस पटना में हो रही है और लोग काफी खुश है चाह करें बहुत बहुत धन्यवाद